हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों आज का मेन टॉपिक है यार सोडियम कार्बोनेट बनाने की साल्वे विधि, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा सोडियम कार्बोनेट के बारे में समझें। इसका सूत्र होता है दोस्तों Na2CO3, जिसे सोडा राख भी कहा जाता है। जलयोजित सोडियम कार्बोनेट की बात की जाए तो Na2CO3 into ten H two O, जल के दस अणु उपस्थित होते हैं, जिसे धावन सोडा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये दोस्तों यौगिक है, इनके नाम याद कर लो, है ना, क्योंकि इंपॉर्टेंट है यौगिक दोस्तों। सोडियम कार्बोनेट मोनोहाइड्रेट मतलब Na2CO3 into H two O, ये दोस्तों क्रिस्टल कार्बोनेट है, मतलब सोडियम कार्बोनेट मोनोहाइड्रेट है। तो ये दोस्तों यौगिक है कुछ, और अपना टॉपिक है सोडियम कार्बोनेट बनाने की विधि, ठीक है ना। तो चलते हैं दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। सोडियम कार्बोनेट बनाना है तो सबसे पहले सोडियम बाइकार्बोनेट बनता है। तो पहले अपन इस चित्र को समझ लेते हैं, फिर स्टेप बाय स्टेप लिखना कैसे सब कुछ समझाऊंगा। तो पहला दोस्तों ये जो आपका है संतृप्तिकरण टैंक है, है ना। इससे दोस्तों अपन NaCl अर्थात ब्राइन और अमोनिया ऊपर से अमोनिया प्रवाहित करते रहते हैं जो नीचे एकत्रित होता है। और दोस्तों जो इसमें से प्राप्त यौगिक है इसे छन्नक में भेजा जाता है। छन्नक में कुछ अशुद्धियां दूर हो जाती है। इसके बाद शीतलक, शीतलक का मतलब होता है दोस्तों ठंडा करना, ये शीतलक है, इसे ठंडा करते हैं। फिर से जो प्राप्त होता है उसे कार्बोनीकरण स्तंभ में भेजते हैं। इसमें दोस्तों आपका अमो जो है बनता है सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। और इस सोडियम बाइकार्बोनेट को निर्वात छन्ना के माध्यम से अलग करते हैं। पुनः इसमें जो अशुद्धियां होती हैं इसको पुनः दोस्तों यहाँ अमोनिया पुनः प्राप्त स्तंभ में भेजा जाता है, ठीक है। और जो दोस्तों यहाँ पर आपका चूने की भट्टी है उसमें दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट लेते हैं, है ना, चूना पत्थर लेते हैं, उसमें कली का चूना और कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होता है। तो चलिए दोस्तों स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। पहले अपना आ, पहला पॉइंट रहेगा दोस्तों, टॉपिक आप डालते चलेंगे पॉइंट बाय पॉइंट और लिखते भी चलेंगे, ठीक है, तभी आपको समझ में आएगा। तो आपको पहला दोस्तों डालना ये जो संतृप्तिकरण टैंक है, संतृप्तिकरण टैंक, ठीक है। इसमें दोस्तों आपको क्या लिखना है, इसमें लिखना भी है आपको, ठीक है ना, मैं समझाते चलूंगा, आप लिख लेना यार प्लीज, क्योंकि बहुत लंबा है दोस्तों, लिखने में थोड़ा सा टाइम लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा आपको समझा देता हूं बस, ठीक है। देखिए दोस्तों इस टैंक में, संतृप्तिकरण टैंक की बात, इस टैंक में NaCl विलयन को, ठीक है, अमोनिया के साथ, जैसे दोस्तों आपको दिख रहा होगा यहाँ डायग्राम में देखिए ये अमोनिया आ रहा है, है ना, यह दोस्तों बाहर से भी अमोनिया ले सकते हैं। तो आपको लिखना है कि संतृप्तिकरण टैंक में NaCl मतलब ब्राइन, यहां पर लिखा मैंने ब्राइन, ये NaCl दोस्तों ब्राइन, तो NaCl ब्राइन को अमोनिया के साथ संतृप्त किया जाता है, है ना। तो दोस्तों यहां पर जो ऊपर भाग से दोस्तों आपको दिख रहा होगा NaCl और ऊपर से जो यहां से आता है अमोनिया, नहीं तो दोस्तों एक निचले स्तर से भी अमोनिया हम भेजते हैं, ठीक है, अमोनिया NH3। तो ऊपरी सिरे से हम NaCl और निचले सिरे से दोस्तों अमोनिया भेजते हैं और दोनों को संतृप्त करते हैं। इससे दोस्तों टैंक में जो होता है तो सोडियम क्लोराइड विलयन में उपस्थित जैसे अशुद्धियाँ होती है, NaCl में अशुद्धियाँ होती हैं जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम के लवण, वो दोस्तों हाइड्रोक्साइड के रूप में, ठीक है, अवक्षेपण के द्वारा अलग हो जाते हैं। समझ रहे बात को मैं क्या कह रहा हूं कि जैसे यहां पर NaCl है, जब अमोनिया के साथ संतृप्त कराया जाता है तो दोस्तों इसमें जो उपस्थित अशुद्धियां जैसे कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के लवण है दोस्तों, तो उनके जो हाइड्रोक्साइड के अवक्षेपण है जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड द्वारा दोस्तों क्या हो जाते हैं, अवक्षेपित हो जाते हैं और अलग हो जाते हैं। तो यहां पर अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो होता है दोस्तों मुख्य रूप से इनके अशुद्धियों को दूर करने में सहायता करता है। कैसे, जैसे देखिएगा दोस्तों, यहां पर हम लेते हैं अमोनिया, अमोनिया लेते हैं दोस्तों NH3 और जल इसमें भरा रहता है टैंक में H2O। तो दोस्तों ये आपस में क्रिया करके बनाता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड NH4OH। ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लिया। क्लियर दोस्तों, इतना तो समझ गया होंगे यार, इतना तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड बन गया। अब दोस्तों NaCl के साथ अशुद्धियां MgCl2 है, इसको दोस्तों अमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या करता है कि Mg मतलब Mg और OH तो होल ट्वाइस, और दोस्तों अमोनियम जो है क्लोरीन के साथ अमोनियम क्लोराइड बना लेता है। चीजें समझ गए। तो ये दोस्तों जो मैग्नीशियम है ना वो अशुद्धि अलग हो गया। इसी प्रकार दोस्तों यदि कैल्शियम क्लोराइड भरा हुआ है तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया कराते हैं तो ये दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाकर अलग हो जाता है और अमोनियम क्लोराइड बना लेता है। बैलेंसी की टेंशन मत करो, बैलेंसी अपन करा देंगे। देखिए जैसे हमने यहाँ OH दो लिया दोस्तों, तो यहाँ टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ भी टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ भी टू का और यहाँ भी टू का, तो बैलेंसी कंप्लीट हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों जो संतृप्तिकरण स्तंभ में अपन NaCl और अमोनिया को क्या किया जाता है, संतृप्त किया जाता है, जिससे दोस्तों अमोनियम क्लोराइड में जो, सॉरी NaCl मतलब सोडियम क्लोराइड में दोस्तों जो भी अशुद्धियां कैल्शियम और मैग्नीशियम के होते हैं उन्हें दोस्तों जो आपका अमोनियम हाइड्रोक्साइड है इसको दोस्तों अमोनियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा अवक्षेपित करके दूर कर दिया जाता है। इतना क्लियर दोस्तों। फिर आपको इतना रासायनिक समीकरण दे देना है। क्लियर, इतना चीजें क्लियर हो गए दोस्तों। पहला इस, इस, मतलब स्टेप कंप्लीट, संतृप्तिकरण टैंक क्लियर है। तो आपको तीन यहां पर समीकरण दे देना है। दूसरा अपना टॉपिक आता है दोस्तों छन्नक। यहां पर छन्नक है तो दोस्तों आप दूसरा टॉपिक डाल लें, दूसरा आपका दोस्तों छन्नक, ठीक है। तो दोस्तों समझिए छन्नक में थोड़ा सा लिखना है कि अमोनीकृत मतलब दोस्तों अपन ने ब्राइन को अमोनियाकृत किया, तो अमोनीकृत ब्राइन को छानकर कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के हाइड्रोक्साइडों का अवक्षेपण पृथक कर लिया जाता है, ठीक है ना। कितना लिखना दोस्तों, जैसे आपका यहाँ पर आया दोस्तों, क्या आया, कैल्शियम का और मैग्नीशियम का हाइड्रोक्साइड प्राप्त हो गया। इसको दोस्तों अपन क्या करते हैं, पृथक कर लेते हैं और इसे अपन ले लेते हैं। चीजें समझ रहे हैं। तो छन्नक की सहायता से, इस छन्नक की सहायता से है ना, अमोनीकृत ब्राइन में जो प्राप्त कैल्शियम और मैग्नीशियम के हाइड्रोक्साइडों को अवक्षेपण को दोस्तों पृथक कर लिया जाता है और शुद्ध हमारा जो अमोनीकृत विलयन प्राप्त हो जाता है। इतना चीजें क्लियर है। छन्नक में करते क्या है, छन्नक में केवल एमजी हाइड्रोक्साइड मतलब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को दोस्तों अलग कर देते हैं और हमारे पास NH4Cl बचता है। इतना तो क्लियर हो गया दोस्तों, चीजें क्लियर हो गई होगी। चलिए कोई बात नहीं। अब दोस्तों अपना अगला स्टेप आता है शीतलक। ये शीतलक है तो आप क्या करें, शीतलक दोस्तों आप लोग तीसरा स्टेप हेडिंग डाल लें, शीतलक। दोस्तों जितने स्टेप मैं समझाते जाता हूं उतना स्टेप आपको करना है। तो तीसरे स्टेप में क्या लिखना दोस्तों, इस शीतलक की बात कर रहा हूं, तो शीतलक में लिखना दोस्तों कि संघनित, संघनित का मतलब क्या होता है, उसे पास पास लाना। जैसे गैसीय अवस्था में है दोस्तों तो पास पास लाया जाता है। तो दोस्तों आपको लिखना क्या है कि संघनित से गुजारकर क्षणित को ठंडा किया जाता है। मतलब ये संघनित होता है, इसमें अणु को पास पास करते हैं। क्योंकि दोस्तों जो यहाँ पर अवक्षेपण की क्रिया होती है उसमें दोस्तों अत्यधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होता है। इस ऊष्मा को दोस्तों शीतलक से इसलिए गुजारा जाता है ताकि उस ऊष्मा को शीतलक क्या कर ले, अवशोषित कर ले। तो यहाँ पर दोस्तों शीतलक का काम होता है कि जो भी हमारे पास अमोनियम क्लोराइड का विलयन प्राप्त हुआ दोस्तों, अमोनिया का जो ब्राइन प्राप्त हुआ, ब्राइन का जो अमोनीकृत विलयन प्राप्त हुआ, वो दोस्तों जो अमोनियम क्लोराइड होता है अत्यधिक गर्म होता है क्योंकि उसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है और उस ऊष्मा को दोस्तों समाप्त करने के लिए शीतलक से गुजारा जाता है। ठीक है, तो आपको केवल इतना लिखना है कि संघनित से गुजार कर क्षणित को ठंडा किया जाता है, जिसे शीतलन की आवश्यकता होती है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ऊष्मा अत्यधिक मात्रा में उत्पन्न होता है। क्लियर दोस्तों, तो ये भी अपना कंप्लीट हो गया, शीतलक हो गया। अब दोस्तों अपना जो यहां से शीतलक से जो अपना प्राप्त हुआ दोस्तों वो कहां जाता है, कार्बोनीकरण स्तंभ में। तो अपना अगला हेडिंग है दोस्तों, आपको चौथा नंबर में कार्बोनीकरण स्तंभ डालना है। स्टेप बाय स्टेप बाई करते चलना यार, बाद में दिक्कत हो जाएगा। स्तंभ, ठीक है, स्तंभ है दोस्तों, कार्बोनीकरण स्तंभ में। अब दोस्तों इसमें क्या समझना देखिए, क्योंकि दोस्तों ये आपका चूना भट्टी है, इसमें से आता है कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो आपको लिखना क्या है कि अमोनिया द्वारा संतृप्त ब्राइन, यहां पर दोस्तों संतृप्त ब्राइन क्यों, क्योंकि यहां पर हमने संतृप्तिकरण कर लिया है। तो अमोनिया द्वारा, ठीक है, यहां पर अमोनिया हमने प्रवाहित किया था, अमोनिया द्वारा संतृप्त ब्राइन का ठंडा विलयन कार्बोनीकरण स्तंभ में, यहां पर दोस्तों एक नली लगा हुआ है पतला सा, यहां पर थोड़ा सा आ, पास पास हो गया है, इसके लिए मैं माफी चाहता हूं। आप लोग थोड़ा सा इसको स्पेस दे देना मेरे भाई, इसमें थोड़ा सा स्पेस दे देना, थोड़ा सा जगह कम हो गया इस कारण से थोड़ा पास हो गया, ठीक है, तो आप लोग स्पेस दे देना ताकि समझ में आ जाए।
तो दोस्तों इस विलयन को अपन क्या करते हैं, कार्बोनीकरण स्तंभ में गिराते हैं, ऊपर से क्या करते हैं, गिराते हैं। तो आप लोगों को लिखना है कि अमोनिया द्वारा संतृप्त ब्राइन का ठंडा विलयन कार्बोनीकरण स्तंभ में ऊपर से क्या करते हैं, गिराते हैं, ठीक है ना। दोस्तों स्तंभ में आयरन प्लेट लगे होते हैं, ये आयरन प्लेट है, ये आयरन प्लेट होते हैं। आयरन प्लेट में है ना कई क्षैतिज प्लेटें दोस्तों एक के एक क्रम में समांतर क्रम में लगे कई क्षैतिज प्लेटें होती हैं, जिनके मध्य में दोस्तों छिद्र होता है, ये छिद्र होता है, ठीक है, जिनके मध्य में क्या होता है, छिद्र होता है, ठीक है। कई आयरन की प्लेटें लगी होती हैं जिनके मध्य में छिद्र होता है। यह एक दोस्तों छिद्रित, ये जैसे ढक्कन है, ठीक है ना, तो छिद्रयुक्त ढक्कन से ढका रहता है। इसमें दोस्तों चूने से भट्टी से, ये चूने के भट्टी से कार्बन डाइऑक्साइड, चूने की भट्टी से आने वाली कार्बन डाइऑक्साइड को इस स्तंभ के तली पर दोस्तों क्या करते हैं, प्रवाहित करते हैं, ठीक है, जिससे दोस्तों नीचे अमोनीकृत क्या बनता है, सोडियम बाइकार्बोनेट प्राप्त होता है। अमोनीकृत ब्राइन से क्रिया करके क्या बनाता है, सोडियम बाइकार्बोनेट बनाता है, ठीक है। कोई बात नहीं, चीजें समझ में नहीं आया दोबारा समझिए कि क्या लिखना है दोस्तों। अमोनिया द्वारा संतप्त ब्राइन का विलयन दोस्तों अपन क्या करते हैं, कार्बोनीकरण स्तंभ में ऊपर से गिराते हैं। इसमें दोस्तों लोहे के क्या लगे रहते हैं, आयरन या लोहा कह सकते हैं, लोहे के प्लेट बनी दोस्तों क्षैतिज प्लेटें लगी होती हैं समांतर क्रम में यहाँ पे, और इसमें छिद्र लगा होता है तथा छिद्रयुक्त इस पर ढक्कन से ढका रहता है, ठीक है। ये दोस्तों चूने की भट्टी से कार्बन डाइऑक्साइड इसके निचले तली से प्रवाहित करते हैं, जिससे दोस्तों वो क्या करता है कि क्रिया करता है और दोस्तों ब्राइन से क्रिया करता है और क्या बनाता है, सोडियम बाइकार्बोनेट बनाता है। इतना क्लियर दोस्तों। तो अब आपको आगे संपर्क क्रिया क्या करानी है, देखिए मैं बताने जा रहा हूं क्रिया कैसे करानी दोस्तों। तो आपके पास है अमोनियाकृत ब्राइन, तो अमोनिया तो है ही है उसके साथ साथ में दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित किया, एच टू ओ मात्रा में थोड़ा सा देते हैं जल। तो दोस्तों ये क्या होता है, अमोनियम, अमोनियम बाइकार्बोनेट प्राप्त होता है। ये अमोनिया बाइकार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट नहीं है दोस्तों, अमोनियम बाइकार्बोनेट है। क्या बना, अमोनियम बाइकार्बोनेट है। ये दोस्तों अमोनियम बाइकार्बोनेट को NaCl जो कि ब्राइन में संतृप्त किया हुआ है ना, तो दोस्तों ये बनाता है अमोनियम क्लोराइड और NaHCO3। ये सोडियम बाइकार्बोनेट है, ये है सोडियम बाइकार्बोनेट और दोस्तों अमोनियम क्लोराइड NH4Cl बनाता है। क्लियर दोस्तों। तो ये हो गया अपना कार्बोनीकरण स्तंभ का दोस्तों रासायनिक समीकरण। तो ये आपको समझ में आ गया कि कार्बोनीकरण स्तंभ है क्या चीज। यहां पर हमें क्या प्राप्त हो गया, सोडियम बाइकार्बोनेट। अब अगला दोस्तों अपना आता है निर्वात छन्ना। तो अपना अगला टॉपिक है, यहां पर डालें ये पांचवा स्टेप दोस्तों, निर्वात छन्ना।
पूरा स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूं यार, आप लोगों को विधिवत समझना चाहिए, ठीक है। और आप लिखते चलो, कोई दिक्कत नहीं है। तो निर्वात छन्ना में क्या लिखना है कि दोस्तों अवक्षेपित सोडियम बाइकार्बोनेट, यहां से मिला ना सोडियम बाइकार्बोनेट, आपने अभी देखा रिएक्शन में कि अवक्षेपित सोडियम बाइकार्बोनेट को अमोनियम कार्बोनेट एवं अमोनियम क्लोराइड की सूक्ष्म मात्रा एक तो विलयन के साथ घूर्णी निर्वात छन्ना में प्रवाहित करते हैं। क्योंकि दोस्तों अमोनियम क्लोराइड का विलयन प्राप्त हो गया था, अमोनियम बाइकार्बोनेट का भी विलयन प्राप्त हो गया था। जैसे यहां पर देख सकते हैं कि हमें क्या क्या मिला, अमोनियम बाइकार्बोनेट भी मिला थोड़ी सूक्ष्म मात्रा में ये भी, और सूक्ष्म मात्रा में अमोनियम क्लोराइड भी है, और दोस्तों सोडियम बाइकार्बोनेट भी मिला। तो इस आ, सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ सूक्ष्म मात्रा में अमोनियम बाइकार्बोनेट भी है और अमोनियम क्लोराइड भी है दोस्तों, जिसको अपन क्या करते हैं, निर्वात छन्ना में से प्रवाहित करते हैं। चीजें समझ रहे हैं कि अमोनिया क्लोराइड एवं अमोनियम बाइकार्बोनेट दो चीजें मिल रही ना सूक्ष्म मात्रा में, है ना। तो उससे तो दोस्तों आपका सोडियम बाइकार्बोनेट इसके विलयन को पूरा का पूरा दोस्तों अपन निर्वात छन्ना में प्रवाहित करते हैं, जिससे दोस्तों सोडियम बाइकार्बोनेट पृथक हो जाता है। सोडियम बाइकार्बोनेट, यहां पर दोस्तों अपन सोडियम बाइकार्बोनेट मतलब NaHCO3 को अलग कर लेते हैं, ठीक है। और जो जो दोस्तों आपका बचा हुआ अमोनियम क्लोराइड और अमोनियम बाइकार्बोनेट है, इसको दोस्तों अपन क्या करते हैं दोस्तों, पुनः अमोनिया पुनः प्राप्त स्तंभ में भेजते हैं। इतना क्लियर हो गया, इतना ही आपको लिखना है कि निर्वात छन्ना का क्या काम है दोस्तों, सोडियम बाइकार्बोनेट को अलग करना और बाकी जो बचा हुआ विलयन है उसको कहां प्रवाहित करते हैं दोस्तों, अमोनिया पुनः प्राप्त स्तंभ में प्रवाहित करते हैं। क्लियर, इतना चीजें क्लियर हो गई हो दोस्तों। अब अब अगला स्टेप आता है दोस्तों चूना भट्टी। ये है आपका चूना भट्टी, ठीक है। चूने भट्टी में दोस्तों चूने को क्या करते हैं, गर्म करते हैं, है ना। जैसे यहां पर मान लो ईंधन अपन रखे हैं, ईंधन के माध्यम से गर्म करते हैं। तो दोस्तों होता क्या है, चूना भट्टी में आपको अगला स्टेप है क्या, चूना भट्टी। तो छठा स्टेप है दोस्तों चूना भट्टी, ठीक है। इसमें दोस्तों चूना पत्थर को जलाकर, यानी CaCO3 आपका चूना पत्थर है, इसको दोस्तों जलाकर चूना मतलब कैल्शियम ऑक्साइड दोस्तों और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं। और दोस्तों ये जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है इसमें जल बाष्प की सहायता से इसको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में बदला जाता है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया दोस्तों। चूना भट्टी में क्या होता है, तो इतना समीकरण देना चूना भट्टी में, और लिखना क्या है कि चूने भट्टी में चूने पत्थर को क्या किया जाता है, जलाया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं। तभी तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोनीकरण स्तंभ में आता है और तभी तो वहां पर रिएक्शन संपन्न होता है। तो दोस्तों छठा स्तंभ भी अपना कंप्लीट हो चुका है। छठा प्रोसेस चूना भट्टी आपका समीकरण है, इसको समीकरण देना है, ठीक है। अब दोस्तों अपना लास्ट स्टेप आता है दोस्तों, ठीक है, सातवां स्टेप आता है, वो है दोस्तों अमोनिया पुनः प्राप्ति स्तंभ। क्लियर दोस्तों? और इसी को लास्ट में आपको समझना मुख्य रूप से, और कैल्शियम कार्बोनेट यहीं पे मुख्य रूप से आपको प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों समझते क्या है इसमें। ये आपका है अमोनिया पुनः प्राप्त स्तंभ। अब दोस्तों हमने बताया था कि ये जो छन्ना है ये सोडियम बाइकार्बोनेट को अलग कर दिया, अमोनियम क्लोराइड और अमोनियम बाइकार्बोनेट बचा हुआ है। तो दोस्तों अमोनियम क्लोराइड, इस पे लिखना क्या है, अमोनियम क्लोराइड और अमोनियम बाइकार्बोनेट की सूक्ष्म मात्रा युक्त मात्र द्रव को अमोनिया पुनः प्राप्त स्तंभ में प्रवेश कराते हैं, ठीक है ना। आगे दोस्तों मात्र द्रव, यहां पर जो आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है दोस्तों, यहां पर, यहां पर बना था CaO, इसमें H2O अपन ने प्रवाहित किया तो कैल्शियम क्या बना, हाइड्रोक्साइड। तो दोस्तों मात्र द्रव में चूने का दूध यानी मिल्की ऑफ लाइम, ठीक है, मतलब दोस्तों CaOH का होल ट्वाइस मिलाया जाता है। ये आपका स्तंभ यहां पर आपका CaOH का होल ट्वाइस आता है, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इनको जब मिलाते हैं दोस्तों और निचले स्तर से जल वाष्प प्रवाहित करते हैं तो अमोनियम क्लोराइड एवं अमोनियम बाइकार्बोनेट की चूने के दूध से क्रिया करके अमोनिया उत्पन्न करते हैं और पुनः दोस्तों अमोनिया को अपन संतृप्तिकरण टैंक में ले लेते हैं। फिर से समझें, अम, फिर से समझिए, जो अमोनियम क्लोराइड है और अमोनियम बाइकार्बोनेट है, अमोनियम क्लोराइड एवं अमोनियम बाइकार्बोनेट की सूक्ष्म मात्रा युक्त मात्र द्रव को दोस्तों अपन क्या करते हैं, अमोनिया पुनः प्राप्त स्तंभ में प्रवाहित करते हैं तथा चूने भट्टी से प्राप्त कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को इस स्तंभ में डालते हैं, जिससे दोस्तों क्या प्राप्त होता है, अमोनिया प्राप्त होता है, ठीक है। और तथा निचले स्तर से जल बाष्प, मतलब दोस्तों एक प्रकार से जल प्रवाहित करते हैं तो अमोनिया उत्पन्न होती है। इसमें दोस्तों रिएक्शन क्या क्या होता है तो वो भी अपन समझ लेते हैं कि रिएक्शन इसमें क्या क्या होता है। तो देखिए दोस्तों सबसे पहला स्टेप अपना होता है जो अमोनियम क्लोराइड होता है, मतलब NH4Cl होता है दोस्तों, वो क्रिया करता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, तो बनाता है क्या दोस्तों, अमोनिया तो बना ही देगा, साथ में दोस्तों जो Ca है Cl2 से कैल्शियम क्लोराइड बनाता है और H2O बाहर करता है। बैलेंस ही कराओ मेरे भाइयों, बैलेंस ही कराओ। तो यहां पर यदि मैं कैल्शियम की बात करूं तो सिंगल है तो कैल्शियम में तो छोड़ दो, है ना। क्लोरीन यहां पर दोस्तों दो हमने ले लिया तो दो का मल्टीप्लाई कर दी, तो अमोनिया भी यहां पर दो का मल्टीप्लाई कर दें। अब दोस्तों यहां पर H2 में भी दो का मल्टीप्लाई कर दें, ये बैलेंस ही कंप्लीट। अगले स्टेप में क्या होता है दोस्तों, जो अमोनियम है NH4HCO3 ammonium bicarbonate है, ये भी दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया करता है, ठीक है। तो दोस्तों बनोता, बनाता है अमोनिया और दोस्तों H2O बनाता है, साथ में दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है। बैलेंस ही कराना है मेरे भाइयों। तो देखिए यहाँ अमोनियम बाइकार्बोनेट है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट, तो इसमें कोई मल्टीप्लाई नहीं करनी पड़ेगी। और यहाँ पर दोस्तों H2 जो है, H मतलब दो, और यहाँ से निकला दो, दो दो चार, तो यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई कर दो, बैलेंस ही कराते बनना चाहिए आप लोगों से, ठीक है। और अंत में दोस्तों जो आपका सोडियम कार्बोनेट बनाना है वो कहां से प्राप्त होता है मेरे भाई, तो जो आपको मिला था सोडियम बाइकार्बोनेट, दो अणु ले लो, है ना, तो ये दोस्तों बनाता है Na2CO3 plus दोस्तों H2O और CO2, और लास्ट में अपन को प्राप्त हो गया दोस्तों अमोनियम सॉरी सोडियम बाइकार्बोनेट से सोडियम कार्बोनेट। क्लियर? तो ये रहा पूरा का पूरा दोस्तों आपका प्रोसेस। लंबा हो चुका है लेकिन क्या करें यार, इतना लंबा वीडियो है ही तो समझाना तो पड़ेगा ही। साल्वे विधि आशा करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर देना और इतना मेहनत पहचान कर दोस्तों अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लेना, और थोड़ा सा नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लेना। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।